इस वर्ष मागी पुर्णिमा 24 फरवरी को मनाया जाएगा इस मागी पुर्णिमा के दिन मिथलांचल में अशनान और दान करने का बिशेश महतो माना जाता है खास कर मागीपुर्णिमा के दिन दर्भंगा के गौसा घाट और कमला नदी में अशनान और पूजन करने की विदी शदियो पुरानी है इस दिन यहां हजारों की संख्या में लोग डुबकी लगाते हैं मागी पुर्णिमा में इन दोनों नदियों में अश्नान करने के बाद रट पर इस्थित मंदिर में पूजा अर्चना का भी विशेश महत्व है, साथ में यहां पे दान पुन्य का भी विशेश महत्व माना जाता है। अधि में अधि मैं रच्भा संतान प्राप्त हेत अश्नान दान शिवार्चन मन्शिव का पूजन इत्याजिका विशेश महत्व है खास करकि जीसे गर्व में ही संत्टान का अंत हो जाता है, अधा मिर्त कारत हो जाता है अधात उसे संतानोत पत्ती होती ही नहीं है बंध्याबा काक बंध्याबा जो गर्वधारन करती हैं परन्तु संतानोत मिस्वस्तास लांगेना अधात बच्चा जो है सुजन्म लिया और मिर्त को प्रदान कर गया तो इस सब के लिए मागी पूर् अश्नान करने का विशेष महत्त्य है एवं वहां दान शिव का अराधना करने का विशेष महत्त्य है इसलिए मागी पूर्विमा को अश्नान ब्रत दानादी करना चाहिए